प्री बेहनों और भाईयों भाण्जे और भाण्जीयों नमस्कार मैं रोज कोरोना की इस्थिती की समिक्षा करता हूँ नमंबर माह में पॉजिटिव केसे लगातार बढ़ रहे हैं विशेश कर पिछले एक सपताह से पॉजिटिव आने वालों की संख्या निरंतर बढ़ रही है एक्टिव केस भी बढ़ते जा रहे हैं विशेश कर इन दौर में भॉपाल में रोज पॉजिटिव केस मिल रहे हैं 29 नमंबर को भुपाल में नो पॉजिटिव केस आये थे, आज 30 नमंबर को 14 पॉजिटिव केस आये हैं, इन दोर में भी 5 आये हैं, बाकी जगे भी छुट-पुट केस मिल रहे हैं, और हम जानते हैं, पुराना अनभव हमको बताता है, कि ये केसे फिर धीरे धीरे लगातार फैलते और बढ़ते हैं, अफरिका में जो नया वेरियंट मिला है, उसमें पूरी दुनिया को चिंतित कर दिया है, लगातार केस दुनिया में बढ़ रहे हैं, मैं आपसे विनम्र निवेदन करना चाहत हूं, बड़ी मुश्किल से हमने खुली हवा में सास लिया है, इस्थिती सामान वनती जा रही थी, इस्थिती ना विगड़े, और हम तीसरी लहर को आने से रोक दें, इसके लिए अभी से सावधानी जरूरी है, अभी मैं देखता हूं कहीं भी, आम तोर पर मास्क नहीं ल जिस संकर से हम सेकेंड दौर में गुजरे हैं, उसकी तकलिफ हैं, हम भूले नहीं हैं, हमको सावधान रहना होगा, हमको नियंतरित करने के सारे उपायों को अपनाना होगा, सरकार सतर्ख है, सचेत है, मैं लगातार बैठके करके, तीसरी लहर के मुकाबले की तैयारी के न पिरदेश दे रहा हूं, लेकिन सहयोग आपको भी करना पड़ेगा, ताकि तीसरी लहर हम आने ही ना दे, आज इस्थिती को हम नियंतरित कर सकते हैं, और इसलिए किरप्या करके मास्क जरूर लगाएं, मैं सबसे अपील करता हूं, भाई, वहन, बेटे, बेटी, कहीं भी निकले मास्क जरूर लगाएं, या था समभब भीन से बचे दूरी बनाएं, हाथ स्वच्छ रखें, और हाँ रोज हम टेस्ट करना चाहते हैं, कई वह लोग टेस्ट कराने से इंकार करते हैं, किरप्या कोविट की टेस्ट को जरूर करवाएं, तो उसी से तो हमको पता चल रहेंगे तो, और जो लोग पॉजिटिव निकल रहे हैं, उनको आईसोलेट करना होगा, आईसोलेशन में रखना पड़ेगा, उस घर को कंटेन किया जाएगा, इस में सही होग करें, सेकेंड डोज जरूर लगवाएं, मैं फिर अपील करता हूं सेकेंड डोज, हमारी सुर सभी धर्म गुरूं से, जन पृतिनियों से, राज नतिक दलों के कारी करता हूं से, समासेवी संक्षनों से, नोजवानों से, बेटे-बेटियों से, विद्धार्चियों से अपील करता हूं, कि आपका सही होग, तीसरी लहर को रोकने के लिए अतियंत आप सक है, अभी दूलों में जाने वाले बच्चों की संख्या पचास प्रिस्ट कर दिये, एक दिन में केबल पचास परसेंट जाएंगे, ताकि दूरी बना के रख सके, और वो भी माता, पिता की, पालकों की अनुमती लेकर, अस्पतालों में आवस्षक तयारी रहे, आक्रिजन प्लांट दबाईयां, कंसंट्रेटर, इंजेक्शन, वो सारी तयारी हम कर रहे हैं, लेकिन है भगवान, इसकी जरूरत ना पड़े, लेकिन आप से भी प्रार्थना है, आप आवस्षक सहयोग जरूर करें, सुरक्षा से ही हम बच सकते हैं, साबधानी अगर रखेंगे, तो वो साब साबधानी ही हमारी सुरक्षा है, और वही हमें बचाएगी, कल मतलब एक दिसंबर को, सवेरे दस बजे, मैं क्राइसिस मेनिजमेंट कमेंटियों के साथ समबात कर रहा हूं, बाच्चीत कर रहा हूं, उनको भी संबोधित करूँगा, और उनसे भी अपील करूँगा, कि हम अभी से तीसी लहर ना आने देने के लिए, कमर कसलें, जिले की क्राइसिस मेनिजमेंट कमेंटी, बिलाग की क्राइसिस मेनिजमेंट कमेंटी, और पंचाद की क्राइसिस मेनिजमेंट कमेंटी, बाट की क्राइसिस मेनिजमेंट कमेंटी, अभी से सक्री होके, इस्थितियो पर नजर रखें मास्क के लिए हम आग्रे बढ़ाएं और हर तरह की साफधानी रखें मुझे पूरा विश्वास है आप सब के सहयोग से मद्धु प्रदेश को हम तीसरी लहर के संकट से बचा लेंगे बहुत-बहुत धन्यकुत